सल्मान खान ने आखिरकार खोली शालीन की आखे शालीन के सामने टीना का एक ऐसा सच लेकर आए जिसके बाद टीना का गेव अब खत्म हो जाएगा सल्मान ने साफ साफ ये साबित कर दिया की शालीन की सच्ची दोस कौन है टीना या सुम्बुल टीना ने जिस तरीके से कई घटिया इल्जाम सुम्बुल पर सल्मान के सामने लगाए इसके बाद सल्मान खान ने जिस तरीके से सुम्बुल को फटकार लगाई हर किसी को ये लगा कि वाकई में सल्मान भी सुम्बुल को अपसेस्ट और पसेसि मानते हैं लेकिन यहाँ पर सल्मान गेम खेल गए, सल्मान ने ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया क्योंकि वो शालीन के सामने इस बात को साबित करना चाते थे कि शालीन तुमारी सची दोस्त टीना नहीं सुम्बुल है तो इस तरीके से सल्मान खान ने जो परदाफाश किया है टीना का उसके बाद टीना के भी निकले हैं आसू हाला की प्रोमो में जो दिखाया गया उससे यही लगता है की सुम्बुल को सल्मान ने फटका लगाई है लेकिन ये सब कुछ सल्मान खान ने टीना की सच्चाई सामने लाने के लिए किया है सल्मान खान ने साफ साफ कहा कि टीना जिस तरीके से सुम्बुल पर नैशनल चेलिविजन पर इलजाम लगा रही है शालीन तुम्हारी फीड पीछे भी टीना तुम्हारे साथ यही करती है अगर वो एक दोस के साथ ऐसा करती है तो दूसरे के साथ क्यों नहीं करेगी जबकि सुम्बुल कभी ऐसा कोई काम नहीं करती जिससे तुम्हारी और टीना की इमेज गंदी दिखे ठराब दिखे या तुम दियनों का रिष्टा गंदा दिखे तो सलमान ने ये सब कुछ शालीन की आखे खोलने के लिए किया और साबित कर दिया कि तीना नहीं बलकि सुम्बुल ही शालीन की पहले दिन से सची दोस्त है आप इस पर क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताएं